क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं। 28 फरवरी, फरवरी भी खत्म हो रहा है, अब कब जागोगे? जाग जाओ, current affair सुबह 6 बजे रोज पाओ और इससे करो रिवीजन भरपूर तरीके से। हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है एल पीडीएफ और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो एग्जामिनेशन है UPSC upsc का, epfo और अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए। आज के जो हमारे Important Topics हैं उनका नाम है State of Environment Report 2021, जो किसने दिया है? सेंटर फॉर science और environment. इससे रिलेटेड मैंने आप लोगों को कहा था होमवर्क करिएगा, किया होगा आपने ना, बिल्कुल अपने आप से ट्रस्टवर्दी हो जाओ मेरे भाई, क्योंकि आखिरी में आप ही को जवाब देना होगा अपनी जो है किस्मत का, ठीक, अपनी मेहनत का। देखिए, समुद्री सतहों के Airline Mapping कराएगा, करा जाएगा, ठीक, Ocean Floor का। सीता, Sitanadi-Udanti Tiger Reserve जो है Chhattisgarh में, इससे रिलेटेड क्या न्यूज है समझेंगे। भगोड़ा आर्थिक अपराधी जैसे कि है नीरव मोदी, आपका मेहुल चौकसी और ललित मोदी, ये सारे सारे, और Approval of PLI scheme for hi-tech IT hardware gadgets. तो ये वाली सारी चीजें हैं आज के हमारे जो है Important Topics हैं। और आगे बढ़ने से पहले आप लोग बता दें कि फरवरी 28 जो होता है वो नेशनल आपका science डे भी होता है, ठीक, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस भी कहलाता है। ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या कोई थीम बता सकता है इस साल की क्या है? ठीक, अच्छा, आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए जेंटल रिमाइंडर है, epfo 2020 का हमारा नया पेड ग्रुप चालू होने वाला है 9 मार्च से, और upsc 2021 का हमारा नया पेड ग्रुप चालू होने वाला है 12 मार्च से। बिल्कुल ताज़ा ताज़ा गरम गरम है। इसमें आपको क्या मिलेगा? कंप्लीट पेड ग्रुप, जिसमें कि टेस्ट सीरीज, टेस्ट सीरीज में sectional test, full length test और आपका जो है आप एमसीक्यूज कई सारे आप लोगों को जो है प्रैक्टिस करने के लिए, साथ ही साथ total complete study material PDF के फॉर्म में। इसके अलावा और कुछ भी लेने की जरूरत नहीं है। और, और, और इसके अलावा सबसे most important thing, the dedicated discussion group, जिसमें कि आप लोग का जो है पर्सनल गाइडेंस किया जाता है, वन टू वन जो है सारी चीज़ें आपको बताई जाती है, जैसा कि और कोई भी नहीं कर रहा है। कंटिन्यूस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज है ये। और अगर आप लोग को एडमिशन लेना है तो आप लोग कॉल कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल करके सिर्फ इन्हीं दो नंबरों पर कॉल करिएगा। हमारा पहला जो टॉपिक है वो है GS paper 2, जो मेंस का सिलेबस है उसके हिसाब से State of Environment Report 2021 CSE। इसमें जो है इस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि देश जो है हमारा एक महामारी से पीड़ित पीढ़ी की ओर अग्रसर है, यानी कि जो ये कोविड वोविड हुआ है इन सब की वजह से, कंटेक्स्ट समझ रहे हैं हम लोग, संदर्भ, इन, इन सब की वजह से क्या है जो हमारे चिल्ड्रंस आगे आने वाले हैं इन पे इफेक्ट जरूर कुछ ना कुछ पड़ेगा, ठीक, जो कि लॉन्ग लास्टिंग होगा, काफी समय तक का होगा। इसमें यहाँ पे ये कह रहे हैं 375 मिलियन, एक मिलियन में 10 लाख, तो 375 मतलब स-, स-, आपका 37 करोड़, ठीक, साढ़े सैंतीस करोड़ चिल्ड्रन जो है वो इससे आपके आहत होंगे लॉन्ग टर्म में। और ये साढ़े सैंतीस जो है ये सिर्फ जो है, अ, जो इनकी एज है वो है आपकी जब पैदा हुआ तब से न्यू बॉर्न से लेकर चौदह साल तक की, ठीक? ध्यान रखिएगा छोटे छोटे फैक्ट वहाँ पे अठारह साल बोल देगा। रिपोर्ट किसने दी है? रिपोर्ट का नाम है State of Environment report 2021, centre for science and environment ने रिपोर्ट ये पब्लिश करी है, जारी करता है इसके। और इस रिपोर्ट का जो निष्कर्ष है, रिपोर्ट जो बता रहा है, फाइंडिंग क्या है कि करीबन 500 मिलियन चिल्ड्रन जो है वो स्कूल से निकाले गए हैं इस टाइम पे, और जिसमें से आधे ज़्यादा मतलब 250 मिलियन से ज़्यादा जो है इंडिया से हैं, ठीक। कोविड नाइन्टीन की वजह से जो है पूरे जो दुनिया के जो गरीब थे वो और गरीब हो गए हैं। 115 मिलियन एडिशनल पीपल जो हैं वो एक्सट्रीम पॉवर्टी में चले गए हैं दोबारा इस पेंडेमिक की वजह से, कोविड की वजह से। छोटा सा विषाणु दुनिया पे बना परमाणु, ये पता नहीं अभी भी एकदम से बना दिया, ठीक ठीक। तो मतलब ये इसने बहुत ही ज़्यादा जो है वो करी है, दिक्कत करी है, पुअर को और पुअर बनाया है, अमीर को और अमीर बनाया। ये किसने कहा था? अभी ऑक्सफैम की रिपोर्ट में बताया गया था, ठीक है ना। और इसके बाद जो है मोस्ट ऑफ द, और अच्छा जो एक्सट्रीम पॉवर्टी में गए हैं, ठीक, अत्यधिक गरीबी की श्रेणी में गए हैं, उनमें ज़्यादातर लोग दक्षिण एशिया से हैं। दक्षिण एशिया में कौन कौन से आते हैं बताइए? सार्क वाला याद है ना, B B I N, B B I N maps, ठीक, आपका जो है भूटान, ठीक, भारत मत बोल देना, भूटान, बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल, ठीक, आपका जो है मालदीव्स, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और क्या है रावण वाला देश श्रीलंका, ठीक। इंडिया की रैंक जो है 192 नेशंस में से 117 रही है सस्टेनेबल सस्टेनेबल डेवलपमेंट से, और ये एशिया में, साउथ एशिया में अगर देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान से ऊपर है, बाकी सब हमसे ऊपर है, ठीक। पाकिस्तान से ऊपर है, बस इसी में हम लोग खुश हो जाते हैं। बल्कि पाकिस्तान से यार हमारा क्या कोई कंपेरिजन है क्या उस भिखारी से? बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये वाली बात है। पर्यावरण की स्थिति जो है आपकी यहाँ पे बता रहा है कि इंडिया की एयर, वाटर, लैंड ये सब बहुत पॉल्यूटेड हो गए हैं अगर 2009 के कंपैरिजन देखेंगे 2018 में, ठीक। 67 मिलियन यानी कि इंडियन जो है वो खत्म हो गए आपके एयर पोल्यूशन की वजह से 2019 में। 88 मेजर इंडस्ट्रियल क्लस्टर्स, ठीक, जो उद्योगों के जो है समूह है उसमें जो है आपका, उसमें से अगर देखा जाए तो सीपीसीबी, इस पे मैंने आप लोग बोला था कि वो लिखिएगा, ये एक वैधानिक संस्था है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, इसी तरीके से स्टेट में भी होती है। इसकी रिपोर्ट आई, उन्होंने बताया कि 88 मेजर इंडस्ट्रियल क्लस्टर में से क्या है कि 35 में से में ओवरऑल environment डिग्रेडेशन हो गया है, समग्र पर्यावरण गिरावट देखी गई है। 33 में भाई हवा जो है खराब हो चुकी है गुणवत्ता उसकी, 45 में पानी पॉल्यूटेड हो गया, 17 में लैंड पोल्यूशन हो गया है, ठीक, ये सब चीज़ें हो रही हैं। उसमें अगर यहाँ पे देखा जाए तो तारापुर, तारापुर जो है महाराष्ट्र में, ये ये मतलब इंडस्ट्रियल क्लस्टर ये पूरे भारत में सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड है, ठीक। और एट कोल प्रोजेक्ट ऐसे थे जिनको क्लियरेंस दे दिया गई, मतलब कोयला निकालने के लिए आठ ऐसे प्रोजेक्ट को क्लियर दे दिया गया जो, जो कि नो गो एरियाज में थे, ठीक। और मतलब फॉरेस्ट है और यहाँ इसमें कहा था कि नो गो मतलब होना चाहिए, जो वहाँ पे इन्होंने कह दिया गो गो, मतलब इस पर क्लियरेंस दे दी इनको, यहाँ पे अब कोल निकाला जाएगा, ठीक। और उसकी वजह से क्या होगा, फॉरेस्ट में क्या होता है बताइए, पेड़ होते हैं, पेड़ क्या होता है, कार्बन सिंक होता है, याद है ना, ये समझ में आ रही है ना चीज। कार्बन सिंक का क्या मतलब है कि कार्बन यहाँ पे इकट्ठा हो रखा है, सीक्वेस्टर्ड हो रखा है, ठीक। अब वो जब आप उसको काट दोगे तो वही कार्बन का क्या होगा, उत्सर्जन अमीशन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जब आपका ये गोगो हो गया नोगो की जगह, तो 19,614 हेक्टेयर का, एक हेक्टेयर में कितने एकड़ होते हैं, 2.5 एकड़ जो फॉरेस्ट लैंड थे उसमें से एक मिलियन यानी कि 10 लाख ट्री काटे जाएंगे और कई दस हजार फैमिलीज को निकालना पड़ेगा। आप समझ रहे हो कितना, आपके घर से अगर कोई आके बेल भी बजा के भाग जाए, मैं कहता हूँ, तो आपको जो है बिल्कुल बहुत दिक्कत आ जाती है कि नहीं आती। ये गरीबों को यहाँ से निकाल के फेंक दिया जाता है विदाउट एनी वो कि भैया वो कहाँ जाएंगे। समझो क्या कितनी बड़ी चीज़ है। थोड़ा सा जो है कंपेशन आपके अंदर होना चाहिए, जो कि GS पेपर फोर में भी है, तो इसलिए जरूरी है जानना। तो इकोनॉमिक कॉस्ट अगर देखा जाए तो डॉलर थर्टी सिक्स थाउजेंड मिलियन का नुकसान हुआ है, जो कि 1.36% है इंडिया के कंट्री, इंडिया का जीडीपी यानी कि सकल घरेलू उत्पाद। अब यहाँ पे सीसैट का क्वेश्चन मेरे दिमाग में तुरंत बन गया कि अगर 36,000 जो है हमारा 1.36% है तो भारत की जीडीपी कितनी होगी। सिंपल सा आपका सीसैट का क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं और पेड ग्रुप वाले जो है अपना वहां पे बताइएगा जरूर, ठीक है। सीसैट भी कई लोग को कर, करते रहना है। सीसैट के जो है प्रीवियस क्वेश्चन जो है 2013 से लगाओ, रोज आधे घंटे लगाओ, लेकिन जरूर लगाओ, ठीक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से अगर देखा जाए, ये एक्स्ट्रा फैक्ट्स है। बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट्स इंडिया में कौन सा है? केरला, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक, तमिलनाडु, तेलंगाना, ठीक। तो केरला तमिलनाडु दोनों हो गए नीचे, इसको ऐसे लिखा करो के, केरला तमिलनाडु, ठीक, हिमाचल प्रदेश, फिर आंध्रा, ठीक, और फिर तेलंगाना। ऐसे ऐसे बनाओ तो आपको थोड़ा अंदाजा होता रहेगा। वर्स्ट परफॉर्मिंग कौन सा है? बिहार, ठीक, फिर झारखंड, फिर अरुणाचल प्रदेश, फिर आपका मेघालय, ठीक, फिर उत्तर प्रदेश। ऐसे करोगे ना तो एक मोटा मोटा आपका जो है लेफ्ट राइट मतलब ईस्ट वेस्ट क्या है ये सब समझ में आएगा, ठीक है। सी सैट वाले क्वेश्चन का जरूर आंसर करिएगा। अगला जो टॉपिक है हमारा वो है Airline Mapping करी जाएगी Ocean Floor की। अब यहाँ पे देखो बहुत सिंपल सा ये है, आपकी एक संस्था है Indian National Centre for Ocean Information Services, ये जो है प्लान, ये मतलब प्लान कर रही है कि किसके साथ मिलकर हेल्प लेगी, किससे, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर से, ठीक। ये इसरो का अंतर अंतर्गत आता है। रिमोट सेंसिंग मैंने आप लोग कई बार बताया है, है ना।
कि भैया बिना छुए रिमोटली किसी चीज़ को सेंस कर लेना, ठीक। जैसे कि आप यहाँ पे जो है फॉरेस्ट लैंड है तो सैटेलाइट के थ्रू आप जान पाओ, जान जाओ रेस वेस के इंफ्रारेड और कई सारे से कि हाँ यहाँ पे फॉरेस्ट है, यहाँ पे बादल है, तो किस तरीके का मौसम मौसम होने वाला है, तो रिमोटली सेंस कर रहे हो, ठीक। इसी को इसी तरीके समझिएगा, रिमोट से सेंस करना, फील करना दूसरी चीज़ ना समझिएगा, बिल्कुल भी नहीं। पढ़ाई के मूड में रहना है हमेशा। देखिए Indian National Centre for Ocean Information Services जो है ये तो ओशियन से है, लेकिन ये मदद लेगा सैटेलाइट का, नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर का, कि ये Airline Mapping कर सके। अब Airline Mapping हो रही है तो मतलब क्या है कि हवा से आपका जो भारत के ऐसे ये है तो लक्षद्वीप यहाँ रहा, अंडमान ये रहा ऐसे, तो इनकी मैपिंग करी जाएगी, ठीक, कि भैया किस तरीके से क्या चल रहा है Airline Mapping. और इनके जो जो मतलब ओशियन है, ओशियन की जब आप मैपिंग करते हो कि मतलब कितना ऊपर है, क्या है, कितना फ्लोर कहाँ पे कैसे है, इसको क्या बोलते हैं, बैथीमेट्रिक जो है स्टडी बोलते हैं। geography ऑप्शन वालों को ये बिल्कुल पता होगा, बैथीमेट्रिक स्टडी बोलते हैं, ठीक। इनक्वाइज के जो साइंटिस्ट हैं, इनके जो काउंटर पार्ट है कहाँ पर, National Institute of Ocean Technology में, जो चेन्नई में है, और साथ ही साथ यूनाइटेड स्टेट्स की एक इंडिपेंडेंट स्वतंत्र साइंटिफिक एजेंसी है जिसका नाम है वुड्स होल ओशनोग्राफिक इंस्टीट्यूट। ये सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं, वैज्ञानिक लोग, ठीक। ये बस सिंपल सी बात है। इन्होंने डेटा निकाला है किससे, फ्लक्स बॉय से। फ्लक्स बॉय है क्या है ये, लक्स बॉय नहीं है, ठीक। देखिए इसमें क्या है कि ये आपके जो ओशियन है, महासागर है, इस पे कुछ ऐसे इस टाइप से ये तैरते रहते हैं, ठीक। ये क्या है अपना रेडियो अपना वो छोड़ के रेडी क्या कहते हैं स्पेक्ट्रम और कुछ इस तरीके से रेज वेज छोड़ के जो है ये देखते रहते हैं कि कब वो कहाँ उठ रहा है, क्या उठ रहा है, इस तरह के कई सारे होते हैं, ठीक। तो ये यहाँ से क्या है रीडिंग डेटा ये सब उठाते रहते हैं ओशियन में जो हो रहा है, महासागर में जो हो रहा है, और इसी सारे डेटा को जो है ये सब लोग मिलके N I O T N I C N I N C O I S, ये सब लोग मिलकर जो है डेटा को मिक्स माइन करते हैं और फिर से निकालते हैं। और ये वाला कहाँ पे, बे ऑफ बंगाल, जो बंगाल की खाड़ी कोलकाता कोस्ट में, वहाँ पे निकाला गया है। अभी इसका बताऊंगा रूल क्या है इसका, ठीक। जैसे कि आपका सुनामी, ठीक, आपका सुनामी आने वाली है या फिर इन सब चीज़ों से पहले ही बता देता है, सचेत कर देता है आपको। ये बॉय जो है ये आपका कई बॉय का मतलब ही होता है तैरना, ठीक, डूबता नहीं है। ड्रॉप ऑफ हुआ है सी में। ये ये क्या क्या मॉनिटर करता है, तापमान को मॉनिटर करता है, दबाव को मॉनिटर करता है, लवणता को यानी कि सैलिनिटी को करता है, रेडिएशन यानी विकिरण और जियो केमिकल यानी कि भू रासायनिक परिवर्तनों की विभिन्न गहराई पर निगरानी की जाती है। विभिन्न गहराई, समझ रहे हो, सिर्फ एक गहराई पे नहीं है। आपका जो कुछ अचीवमेंट अगर देखा जाए तो एनआरएससी जो नेशनल रिमोट सेंसिंग जो सेंटर है, उसने पहले भी high resolution topographic airborne laser train terrain mapping कर चुका है कोस्टल एरियाज का। कोस्टल एरियाज क्या होता है, तटीय क्षेत्र जो है ये वाला, इन एरियाज का, इसमें जो है इन पे भी देखोगे आप, इनका मतलब जो है इन यहाँ के एरियाज का पहले ही topographic airborne laser terrain mapping कर चुका है लेजर के थ्रू पूरी कंट्री का, ठीक।
स्थल, स्थलाकृत है ना, स्थलाकृत जो है पहले ही ये कर चुके हैं यहाँ पर आपका ये एनआरएससी। इसके बाद देखिए क्या है कि इस प्रोसेस में कैसे करेंगे कि three D multi hazard mapping की जाएगी, चाहे वीस्ट वेस्ट हो चाहे ईस्ट कोस्ट लाइन हो इंडिया की, और प्रिसाइज पिक्चर निकाली जाएगी कि Ocean Floor है कैसा। फिर इसमें देखा जाएगा कि गैप्स कहाँ पर हैं, कहाँ कहाँ पे हम जो है नहीं ले पा रहे हैं डेटा, जैसे कि, और इसमें देखो रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ये भी बताया कि कुछ गैप्स हैं कहाँ पे, कोस्ट ऑफ आंध्र प्रदेश और उड़ीसा है तो आसपास ही, उड़ीसा ऊपर है, नीचे आंध्र प्रदेश है साउथ में, ठीक। यहाँ पे जो है कई सारे टाइड गॉजेस जो है आपके वो लगाए जाएंगे, ठीक, ताकि जो है मॉनिटरिंग करी जा सके आपकी सी में किस तरीके से एक्यूरेट प्रेडिक्शन निकाला जा सके, साइक्लोन आ रहा है, सुनामी आ रहा है, इन सबसे रिलेटेड, ठीक। स्टडी का वही है, क्यों ज़रूरत पड़ी भैया, आवश्यकता क्या है, आवश्यकता यही है कि आपका जो है ये ऊंची लहरें, सुनामी, ये सब आती है इंडोनेशियन कोस्ट में, अभी देखा गया। लेकिन तब एक चीज़ हुई, समझना, टाइड जो हाई वेव्स आती हैं, आपका सुनामी आता है तो पानी ऐसे उठ उठ जाता है, तो वहाँ पे आपने देख लिया, अभी इंडोनेशिया में आया था ऐसा, तो वो तो चलो ठीक था। लेकिन इस बार क्या हुआ, डैमेज क्या हुआ कि पानी, जैसे ये है आपका समुद्र है, ठीक, यहाँ पे लहरें चल रही ऊपर, ये तो ठीक है, लेकिन क्या होता है इसके अंदर भी तो टोपोग्राफी होती है ना ओशियन की, ठीक, उसमें क्या हुआ कि कई ज़्यादा भूस्खलन हो गया, लैंडस्लाइड हो गया, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा लहरें हो गई। तो हम तो ऊपर ही ऊपर मॉनिटर कर रहे थे, नीचे की मॉनिटर ही नहीं कर रहे थे, तो यार दिक्कत हो गई। और उसकी वजह से क्या हुआ कि सडन जो है वेव सर्ज हो गया, हम समझ ही नहीं पाए क्या हुआ, और उसकी बहुत ज़्यादा जो है नुकसान हुआ क्योंकि हम लोगों को जो है अलर्ट नहीं कर पाए थे। समझ में आई बात? ये geography में जो है डायग्राम और ऐसे वीडियो बना के समझाने में बड़ा मजा आता है। इनकॉइस के बारे में अगर आप समझो तो ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस का ही, इसी के अंदर आईएमडी भी आता है, जिसको हम आपका इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट बोलते हैं, मौसम विभाग भी बोलते हैं। ये कहाँ पे स्थित है? हैदराबाद में। कौन? इनकॉइस, ठीक। और इनकॉइस जो है ये आपका ई एस एस ओ जो है अर्थ सिस्टम science ऑर्गेनाइजेशन जो है, ठीक, आपका पृथ्वी प्रणाली विज्ञान संगठन का जो है एक इकाई है। कौन? इनकॉइस। ये 2007 में बनाया गया था मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंतर्गत, ठीक। इनकॉइस का जो है काम क्या है कि जो भी हो सके बेस्ट पॉसिबल जो है, पॉसिबल जो है आपका, ये तो पौरी टाइप हो गया, ठीक, बेस्ट पॉसिबल ओशियन इंफॉर्मेशन निकालनी है और एडवाइजरी सर्विस हमको देनी है, बताना है लोगों को संबंधित व्यवस्थित और प्रतिबद्ध अनुसंधान, ठीक, लोगों को जो है सलाह भी देनी है, किसको? समाज को, इंडस्ट्री को, गवर्नमेंट एजेंसीज को, साइंटिफिक कम्युनिटीज को। ये डेटा मतलब निकालेगा ओशियन से और इन सबको देगा, सलाह देगा, जो भी पॉसिबल <laughs> ओशियन इंफॉर्मेशन सबको निकालेगा, ठीक, और सबको बताएगा कि भैया व्यवस्थित तरीके से फोकस रिसर्च अनुसंधान कैसे करना है प्रतिबद्ध होके, ठीक, ये वाली बात। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है environment से रिलेटेड, बहुत ही ज्यादा जरूरी है, Sitanadi-Udanti बाघ आरक्षित क्षेत्र, ठीक। आज आप लोगों का जो है होमवर्क वो है एन टी सी ए से रिलेटेड। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि डब्ल्यू पी ए पे आप लोग जो है आज पूरा नोट लिखेंगे 1972। इसमें शेड्यूल कितने हैं थोड़ा तो दे देता हूँ। चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है, कौन कौन से, मैं खुद बता दे रहा हूँ ताकि आप लोग ये कहोगे यार कुछ बताता तो है नहीं, खाली पूछता ही रहता है, पता नहीं कहाँ से आया है। ठीक, देखो अब यहाँ पे क्या है शेड्यूल, ठीक, one two three four five six, इसके बारे में पिछली बार UPSC ने पूछा भी था। चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन भी इसी में है, ठीक, इनका कार्य क्या है और ये कौन कौन से प्रोटेक्टेड एरियाज बनाते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत। आपका नेशनल पार्क, वन्य जीव अभयारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, आपका जो है कम्युनिटी रिजर्व्स, आपका जो है कंजर्वेशन रिजर्व्स, और आपका ही सेक्रेड ग्रुप्स भी बनाता है, इसको भी इसी। अच्छा सेक्रेड ग्रुप्स, अच्छा ये बताओ कम्युनिटी रिजर्व के अंतर्गत है कि कंजर्वेशन रिजर्व के अंतर्गत आता है? ठीक, ये सारी चीजें हो गई। और जो है टाइगर रिजर्व का को किसके अंतर्गत बनाया गया, इसी के अंतर्गत बनाया गया, इसीलिए इसको वैधानिक संस्था भी माना जाएगा एनटीसीए को, डब्ल्यूपीए के अंतर्गत ही। ठीक, तो ये कुछ चीज़ें जो मुझे एकदम फिंगर टिप्स पे याद आ रही थी मैंने बता दी मेन मेन। इसको थोड़ा सा डिटेल में आप लोग को होमवर्क है, आप लोग लिखिए। जो लोग जो है फ्री वाले टेलीग्राम पे जुड़े हुए हैं ओनली UPSC वाले पे, वो भी लिख सकते हैं वहाँ पर और आपस में डिस्कस कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो लोग पेड ग्रुप में हैं वो लोग जरूर मुझे यहाँ पे दिखाइएगा, इवेल्युएट करा लीजिएगा। ठीक, अच्छा देखिए यहाँ पे क्या है ट्राइबल, अब कंटेक्स्ट समझ लो, ये Chhattisgarh में Sitanadi-Udanti बाघ आरक्षित क्षेत्र है, इसमें हो गया है बवाल। यहाँ पे क्या हुआ, जो यहाँ के अनुसूचित जनजाति लोग हैं वो कह रहे हैं कि हमारे विलेजेस जो कोर एरियाज में, अब टाइगर रिजर्व होता है तो उसमें कोर एरिया होता है जहाँ पे घास की कटाई भी मना है, ठीक, ग्रेजिंग भी मना है, मतलब चरा वरा भी नहीं सकते हो। उसके बाद होता है बफर जोन और फिर सॉरी उसके बाद जो है आपका ट्रांजिशनल जोन होता है। यहाँ पे देखिए इसमें कोर एरिया होता है, यहाँ पे घास वास जो है चराना और ये सब भी काम नहीं होता है, सिर्फ मॉनिटरिंग होती है यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद बफर जोन होता है, बफर जोन में जो है ट्रेनिंग आपका जो है ट्रैकिंग भी हो सकती है, मॉनिटरिंग भी हो सकती है, आपका थोड़ा बहुत टूरिज्म भी हो सकता है और एजुकेशन वाली चीज़ें भी हो सकती है। फिर ये ट्रांजिशनल जोन होता है, ठीक है, इसमें सब कुछ हाउसिंग और सेटलमेंट ये सब भी हो सकता है। अब देखो हाउसिंग सेटलमेंट यहाँ पे बात हो रही है, ठीक, तो यही वाला गेम हो गया यहाँ पर। जो यहाँ पे ट्राइबल जो जी रहे हैं, यहाँ पे रह रहे हैं, वो विलेजेस जो है उनके कहाँ पे कोर एरियाज में है। तो अब ये कह रहे हैं कि हमको हमारे जो है कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स राइट्स जो हैं, ठीक, सामुदायिक वन संसाधन अधिकारों को जो है मान्यता देनी चाहिए। अब भैया फॉरेस्ट वाले भी और जो वहाँ के जो पब्लिक जो एडमिनिस्ट्रेशन वाले हैं वो लोग भी, दोनों लोग क्या कह रहे हैं कि भैया आप तो कोर एरिया में हो ना, कोर एरिया जो है अगर टाइगर रिजर्व का है तो वहाँ पे हम चराने तो देते नहीं है, ग्रेजिंग वेजिंग तो करने नहीं देते। आपके घर का आप विलेज है मतलब, तो हम तो कैसे कर लें। तो अगर आपको ये <coughs> सॉरी आपके जो अपने कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट्स हैं अगर इनको रिकॉग्नाइज कराना है, मान्यता दिलवानी है, तो आप एक काम करो पहले यहाँ से निकलो, ठीक, उसके बाद ही हम दे सकते हैं, ठीक। तो ये था पूरा गेम। अब इसमें तो क्या यही सब हो रही है बात कि जो आपके जो ये ब्यूरोक्रेटिक वाले हर्डल्स हो रहे हैं, मतलब नौकरशाही दबाव बना रहे हैं कि भैया लॉ जो है वो जो कह रहा है उस हिसाब से चलेंगे। डिस्ट्रिक्ट अथॉरिटी जो है, जिला अधिकारी, वो ग्रामीणों को बोल रहे हैं कि भैया तुम यहाँ से ये कोर एरियाज में हो तो हम कैसे मान लें आपके राइट्स को। फॉरेस्ट ऑफिसर भी यही बोल रहे हैं, ठीक। विलेज जो ऑफिशियल हैं वो कह रहे हैं कि विलेज कम्युनिटी के राइट हम तभी डिस्कस कर सकते हैं जब वो कोर एरिया से बाहर आ जाएं। देख लो सब लोग निकालने में जुटे हुए हैं इन लोगों को। फिर कोर एरिया जो है वहाँ पे आपका ग्रेजिंग तक भी नहीं अलाउड है। लोकल विलेजर्स जो है वो डिमांड कर रहे हैं कि भैया हमको संसाधन संबंधी अधिकार दे दो, रिसोर्स, ताकि जो है उनके पास रोड पहुंच सके, अवसंरचनात्मक जो सुविधाएं वो पहुंच सके, और जो कि अभी कोर एरिया की वजह से हो के नहीं हो पा रही हैं। ये सारी बात है। अब समझ लेते हैं कि भैया आगे बैकग्राउंड क्या है, ठीक। Scheduled tribe and other traditional forest dwellers जो है, recognition of forest right act 2006, इसको शॉर्ट में हम लोग क्या बोल देते हैं, फॉरेस्ट राइट एक्ट। अब इसके अंतर्गत क्या है कि जो भी जो इसमें क्या किया जाता है, आपका संसाधन जो है सामुदायिक वन संसाधन की रचना, पुनर्जनन, जनन और आपका संरक्षण या प्रबंधन करने के लिए अधिकारों से संबंधित है, ठीक। इसमें प्रोटेक्ट करेंगे, रीजनरेट करेंगे, कंजर्व करेंगे, मैनेज करेंगे, ठीक, प्रबंधन करेंगे जो कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स के जो है जो भी हैं उनसे संबंधित। और जो लोग यहाँ पे ट्रेडिशनल, जो ट्राइबल जो है ट्रेडिशनली इन सारी चीज़ों को संरक्षण दे रहे थे, कंजर्व कर रहे थे, प्रोटेक्ट कर रहे थे फॉर सस्टेनेबल यूज, उन सबको यहाँ पे क्या है उनका अधिकार माना जाता है, ठीक। और इसमें जो है हम ये मान्यता देते हैं कि कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट एक्ट जो है, ठीक, जो राइट है कम्युनिटी राइट रिसोर्स का राइट्स दिया जाता है, इनके विलेजेस का, ट्राइबल विलेजेस का जो है ट्रेडिशनल बाउंड्री भी बना के दी जाती है, भैया अच्छा ये बाउंड्री है, ये पूरा फॉरेस्ट है, ये एरिया में इनकी ये बाउंड्री है, तो इसके अंतर्गत जो भी ये लोग मान लीजिए कहीं ग्रेजिंग करा रहे हैं, चरा रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, तो यहाँ पे मान्यता दे दो, इस एरिया में करते रहेंगे ये लोग, समझ रहे हो। तो ये सब जो है इस राइट के फॉरेस्ट राइट एक्ट के अंदर किया जाता है। अच्छा, इन सब में सबसे बड़ी चीज़ जो है वो ये है ग्राम सभा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा चुका है पहले भी, आगे पूछा जाएगा। ये एम्पावर करता है ये वाला राइट कि ग्राम सभा के पास में विलेज में कोई भी डिसीजन जो कि उनके संरक्षण, रीजनरेशन, कंजर्वेशन, मैनेजमेंट जो है फॉरेस्ट का या फिर उसके प्रोड्यूस का होना है, तो ग्राम सभा इसमें जो है डिसीजन लेती है। ये समझने वाली बात है। सीता नदी और उदंती बाघ आरक्षित क्षेत्र जो है ये 2008-9 में बनाया गया। ये दो सेपरेट रिजर्व्स थे आपके, वन्य जीव अभयारण्य थे, उदंती और सीता नदी, इन दोनों को जोड़ के बनाया गया है, ठीक है। इसमें जो जंगली भैंसा है, एशियन वाइल्ड बुफेलो है, ये मेन इंडेंजर्ड स्पीशीज यानी कि प्रमुख लुप्त प्राय प्रजाति है जो कि कोर एरिया में रहती है, ठीक, उनके साथ ही ये लोग भी रह रहे हैं। In addition to tiger, tiger भी है यहाँ पर, यहाँ पे जो है भेड़िए भी हैं, लेपर्ड्स भी है, स्लॉथ बियर भी है और माउस डियर भी है। ये चूहे जैसा है लेकिन है ये हिरण, ठीक, तो ये वाली बात है। दूसरा और जो टाइगर रिजर्व कौन कौन से Chhattisgarh में, इंद्रावती टाइगर रिजर्व और अचानक मार टाइगर रिजर्व भी। अच्छा, यूपी में कितने टाइगर रिजर्व हैं ये बताइए, और कितने नेशनल पार्क हैं, नाम क्या लिख के कोई बता सकता है? तो ये वाली चीज है। Fugitive Economic Offender, भगौड़ा आर्थिक अपराधी। अब क्या हुआ है संदर्भ समझ लेते हैं। नीरव मोदी को जो है वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट था जो लंदन में, उन्होंने 25 तारीख फरवरी को ये कह दिया कि भैया इंडिया ने जो रिक्वेस्ट करी थी प्रत्यर्पित की, ठीक, प्रत्यर्पित की यानी कि एक्सट्रेडिशन की, इसको हमने मंजूरी दे दी है, ठीक। अब नीरव मोदी को आप ले सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे बहुत बड़ा सवाल एक उठता है, अगर यहाँ पे क्या करेगा यूपीएससी बाकी आयोग यहाँ पे लिख, लिख देगा डिपोर्टेशन, डिपोर्टेशन। तो इन दोनों शब्दों में जो है डिफरेंस क्या है, ये बात समझने वाली है। डिपोर्टेशन गवर्नमेंट के बीच में जो है अगर हो जाए तो तुरंत जो है डिपोर्ट हो जाता है, ठीक। जैसे नीरव मोदी को अगर कहते इंडिया रिक्वेस्ट करती डिपोर्ट करने की, तो वहाँ यहाँ गवर्नमेंट, इंडिया की गवर्नमेंट और उनकी गवर्नमेंट ये डिसीजन ले सकती थी आपस में। लेकिन अगर इसमें जो है विधायिका का रोल आएगा, कुछ इसमें लेजिस्लेशन और इन सब का रोल आएगा, दोनों के बीच में एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है कि नहीं है इसका रोल आएगा, तब उसको एक्सट्रेडिशन बोला जाएगा। मतलब इसमें जो है लेजिस्लेचर का भी रोल आ जाता है, विधायिका का रोल आ जाता है। अच्छा, इस प्रोसेस में आगे क्या होगा समझ लेते हैं। अब ये ऑर्डर जो है, जो यहाँ से किसने दिया, कोर्ट ने दिया, वेस्टर्न वेस्टमिनिस्टर मजिस्ट्रेट कोर्ट ने। अब ये ऑर्डर जाएगा किसके पास, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास में। भारत में पहले जब ये वॉइसराय आ गए तो पहली बार से पहला सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कौन था, और जब भारत आज़ाद हुआ तब कौन था, ये दोनों का नाम बताइए, ठीक। देखिए, अब ये सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास में ऑर्डर जाएगा, ठीक, इस अप्रूवल का, और for the United Kingdom home department for further action, ठीक। जो जैसे अपना अपना इंडिया में होम मिनिस्ट्री होती है, वैसे ही वहाँ पे यूनाइटेड किंगडम का होम डिपार्टमेंट होता है, ठीक। वो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के द्वारा ये ऑर्डर्स के पास जाएगा, वहाँ पे फर्दर एक्शन लिया जाएगा। अब देखो, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट के पास दो महीने होते हैं कि वो अपना डिसीजन ले, ठीक, और या फिर अगर डिसीजन नहीं ले पा रहा तो हाई कोर्ट से जो है ये रिक्वेस्ट करके इस दो महीने की अवधि को बढ़ा लेते हैं। इन केस इन्होंने डिसीजन ले लिया एक महीने दो महीने के अंतर्गत कभी भी, तो अगले 28 दिन के अंतर्गत जो है एक्सट्रेडिशन हो जाएगा। लेकिन अगर बीच में अपील हो गई और अपील को जो है मंजूरी कर ली गई तो फिर जो है फिर से जो है प्रोसेस बदल जाएगा, फिर कोर्ट में सुनवाई होगी, ये वाली बात है। तो जहाँ तक देखा जा रहा है कि अभी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जैसे ही इसका डिसीजन दे देंगे तो दो महीने के अंतर्गत तो ठीक है, एक्सटेंशन लेना तो, तो अलग बात है, अगर डिसीजन ले लिया तो अट्ठाईस दिन के अंतर्गत एक्सट्रेडिशन मोदी जी का हो जाएगा, ठीक। नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, ये सब जो है चोर टाइप के लोग हैं जो भारत से पैसा, गरीबों का पैसा उड़ा उड़ा के, और ये बैंक भी कम नहीं है, पंजाब नेशनल बैंक था, मैं अभी नहीं कह रहा हूँ, जो पहले बैंक के कर्मचारी थे जो करप्ट टाइप के थे, उन्होंने जो है इन लोगों के साथ मिलके खूब जो है गरीब लोगों से पैसा ले लेकर जो है उनके डिपॉजिट को ऐसे लोगों को दे दिया, बड़ी घिनौनी बात है ये, ठीक। तो ये चीज़ है, मेरे को तो ये लगता है कि भैया तेरह हज़ार करोड़ रुपए का ये नुकसान इन्होंने किया है, तेरह हज़ार करोड़, समझ रहे हो। अभी स्कीम जो है पीएलआई वाली अभी ये बताऊंगा, उसमें पूरी की पूरी जो है क्या कहते हैं आपका फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड जो है सिर्फ सात हज़ार करोड़ रुपए दिया जा रहा है। इसमें फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री को जो है पूरा इंसेंटिव दिया जाएगा। और सोचो तेरह हज़ार करोड़ रुपए का घोटाला किया इन्होंने, कितना ज़्यादा बड़ा घोटाला है ये। ये पैसा निकाल के गरीबों में बांटना चाहिए। नीरव मोदी कौन है? ये इनको मतलब नीरव मोदी को जो इंटरपोल के जरिए, इंटरपोल जो है इंटरनेशनल पुलिस से संबंधित है, इनके कई सारे नोटिस होते हैं, उस नोटिस का आप लोग को जो है नोट बनाना है। रेड नोटिस क्या है, ग्रीन नोटिस क्या है, ब्लू नोटिस क्या है, ये सारी, ठीक। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनके ऊपर क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी और क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट और ये सारी चीज़ें लगाई कि एम्बेजलमेंट मतलब गबन कर गए। और 2018 में और नीरव मोदी जो है फिर इन्वेस्टिगेशन इनके पास हुआ और दो बिलियन डॉलर का फ्रॉड को पाया गया पीएनबी के साथ, ठीक। अगर तिहत्तर से कर लो, एक बिलियन में कितना सौ करोड़ होता है, तिहत्तर से कर लो तो वहीं तेरह हज़ार करोड़ करीबन बैठ रहा है, ठीक। स्टेट ऑफ कैलिफोर्निया ने भी इनको पाया है कि ये जो इन्होंने एक के साथ में लॉस एंजलिस का एक जो है एंटरप्रेन्योर था, उद्यमी था, उसको भी बेवकूफ़ बनाया, उसको भी देखो धोखा दिया था चालीस लाख मिलियन, चालीस लाख डॉलर का, ठीक है। तो ये वाली बात है। Fugitive Economic Offender कौन होता है? एक जो वो जिसने पैसा जो है वारंट निकल गया है अरेस्ट होने का, ठीक, और वो शेड्यूल्ड ऑफेंस के लिए, जो ऑफेंस इस एक्ट के अंतर्गत आए होंगे 2018 में जो बनाया गया है, उसमें कुछ ऑफेंसेस बताए गए हैं। उस ऑफेंसेस के लिए अगर अरेस्ट का वारंट निकला, ठीक, और ये भाई साहब जो है उससे पहले क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन ना हो, ठीक, आपराधिक अभियोजन ना हो, इसके लिए इंडिया से भाग गए, ठीक, और भाग तो गए ही है। अब भागने के बाद इंडिया वाले कह रहे हैं आओ बेटा तुमको टांगेंगे, मतलब तुमको जो है तुम्हारे खिलाफ जो है क्रिमिनल प्रोसीडिंग चलेंगी, और ये रिफ्यूज़ कर रहा है, वापस आ नहीं रहा है, तो उसको क्या बोला जाएगा? इसको बोला जाएगा शुद्ध हिंदी भाषा में भगोड़ा आर्थिक अपराधी, ठीक। अब ये जो एक्ट है इसमें यही चीज़ बताई जाती है कि आपके दो तरीके से, एक तो भाई फ्रॉड करके भाग गया है, ठीक, क्रिमिनल प्रोसीडिंग होने नहीं दे रहा, और, और भागने के बाद जब बुलाया जा रहा तो आ नहीं रहा है, तो इसको जो है जो है आपका Fugitive Economic Offender बोला जाएगा। कौन कौन से ऑफेंसेस की बात हो रही है, कौन कौन सूचीबद्ध जो अपराध हैं? मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है समझो, आप जैसे लॉन्ड्री में अपना पैसा भेज, अपना पैसा बता रहा हूँ, अपना जो है कपड़े वपड़े भेजते हो ना, मतलब ब्लैक मनी को वाइट मनी में चेंज कर देने को ही मनी लॉन्ड्रिंग बोलते हैं। ब्लैक मनी वो होता है जिसका सोर्स ऑफ इनकम नहीं पता होता है, कहाँ से आया है, क्या है, कैसा है, कुछ पता नहीं। लेकिन वाइट मनी वो होता है जिसका आप जो है लगता है कि अच्छा ऑफिशियल सोर्सेज से और बाकी बाकायदा जो है लीगल सोर्सेज से आया है पैसा, ये काला धन ना होके बल्कि वाइट मनी है, एक नंबर का पैसा है। तो ऐसी जो प्रक्रिया है करने को, इसी को ही मनी लॉन्ड्रिंग कहते हैं आसान भाषा में, ठीक। इसको जो है कौन जो है इंटरप्रेट कर, मतलब कौन इसको रोकता है? इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट रोकता है। किस किस वाले लॉ के अंतर्गत? Prevention of money laundering act के अंतर्गत। अब जो इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट है, क्या ये कौन सी निकाय कहलाएगी, कौन सी बॉडी कहलाएगी? क्वासी जुडिशियल बॉडी कहलाएगी। समझ में आ रहा ना? अब जो लगातार रोज सुबह छह बजे मेरे साथ देख रहा होगा उसके सारी चीज़ें समझ में आने लग गई होंगी। तो जो ईडी है ये इस वाले लॉ को इंटरप्रेट कर रही है, इसलिए अर्ध सरकारी जो है, अर्ध न्यायिक जो है इसको निकाय बोला जाएगा। ईडी को इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ये क्या काम करता है? मनी लॉन्ड्रिंग को रोकता है। और साथ ही साथ कौन से और इसमें ऑफेंसेस हैं? ट्रांजैक्शन डिफ्रॉडिंग, क्रेडिटर लेनदारों को धोखा देना, सरकारी टिकट या मुद्रा की जालसाजी करना, ठीक, जो नकली नोट बनाना, स्टाम्प नकली बनाना, करेंसी नकली बनाना, और जो चेक है उसको डिसऑनर करना, ये सब चीज़ में होता है। यहाँ पे कई सारी चीज़ें पूरी दी गई है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट मैंने आपको बता दिया है, ठीक। और इसमें जो है ज्वेलरी वेलरी के बिजनेस करता था, और एक टाइम पे जो है इनकी ज्वेलरी का जो है एडवर्टीजमेंट कौन करता था आप बताइए, किसी को तो पता हो गई, ठीक। एक बहुत ही मशहूर जो है अभिनेत्री हैं जो अब जिन्होंने एक फॉरेनर के साथ शादी कर ली है। अच्छा, हाईटेक IT hardware जो है गैजेट्स के लिए पीएलआई योजना की मंजूरी दे दी गई है। कैबिनेट ने डिसीजन लिया है। कैबिनेट कमेटी के ऊपर मैं आप लोग के लिए पूरा वीडियो बना चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन में उसका वीडियो का लिंक है, देख लीजिएगा। दो नई जुड़ी थी तो इसलिए इंपॉर्टेंट भी है। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव, सिंपल सी चीज़ है, संदर्भ समझ लेते हैं पहले। जो लैपटॉप या टैबलेट या all in one personal computer हैं उनको बनाने के लिए इस जो स्कीम के अंतर्गत उनको जो है इंसेंटिव दिया जाएगा, ठीक है, उनको जो है प्रोत्साहन किया, प्रोत्साहित किया जाएगा। पर प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव क्या है, देखिए ये जैसे पहले वो था ना आपका मेड इन इंडिया वाला इनिशिएटिव, फिर उसके बाद अब चल रहा है क्या आत्मनिर्भर भारत। तो अब यहाँ पे कह रहे हैं कि भारत में आओ, यहाँ पे निवेश करो, यहाँ पे जो है मैन्युफैक्चरिंग वाले वो लगाओ, फैक्ट्रियाँ लगाओ, और यहाँ से जो है प्रोडक्शन बढ़ाओ, एक्सपोर्ट करो, ये सब करो, हम आपको इंसेंटिवाइज कर रहे हैं, ठीक, गवर्नमेंट, ठीक, प्रोडक्शन जितना ज़्यादा करोगे उससे लिंक्ड हम इंसेंटिव देंगे और ज़्यादा आपको प्रोत्साहित करेंगे। ये है सिंपल सी स्कीम। ये कई सारे सेक्टर्स में है और सेक्टर्स में बढ़ाए जा रहे हैं। अभी लेटेस्ट में जो है लैपटॉप वाले और ये इसमें बढ़ाया गया, इससे पहले फार्मास्यूटिकल्स में बढ़ाया गया था। आपका कौन कौन से साल के बीच में 2021 से लेकर 2028-29 तक बढ़ाया दिया जाएगा इंसेंटिव। टेलीकॉम कंप्यूटर्स में मोबाइल फ़ोन के लिए देख रहे हो कितना इकतालीस हज़ार करोड़ रुपए का जो है दिया गया है। और टेलीकॉम कंपोनेंट बनाने के लिए बारह हज़ार एक सौ पचानवे, और मोदी ने कितने चुराए थे, और अभी की बात नहीं, पाँच साल पहले की बात है, तेरह हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान किया था इसने, चोर मतलब, ठीक। फार्मास्यूटिकल जो है सेक्टर, इसमें पंद्रह हज़ार करोड़ का इंसेंटिव दिया जाएगा, जिससे सेल्फ रिलायंस यानी आत्मनिर्भर बनाया जाएगा। और इसमें तीन कैटेगरी की ड्रग्स को बनाया जाएगा, और साथ ही साथ पचास क्रिटिकल की ड्रग इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं, जैसे कि आप कोई अपनी रेसिपी बनाते हो तो उसमें इंग्रेडिएंट्स लिखे होते हैं ना, किस किस चीज़ों से बना हुआ है, वैसे ही पच जो आप फार्मास्यूटिकल या फिर ड्रग्स या फिर जो ये मेडिसिन बना रहे हो, इसमें की ड्रग इंग्रेडिएंट्स जो हैं उनको बनाने के लिए प्रोत्साहन किया जाएगा। ये कौन कौन से हैं? Penicillin G, vitamin B one, ठीक, डेक्सामेथाजोन और एस्पिरिन, ठीक है। पहली कैटेगरी क्या है?
बायो फार्मास्यूटिकल्स, ये पेटेंटेड ऑर्फन, ऑर्फन। अच्छा, ऑर्फन ड्रग्स क्या होती हैं ये आप लोग कमेंट करके बताना है प्लीज़, ठीक। एपीआई एक्टिव फार्मास्यूटिकल जो है सक्रिय दवा सामग्री, और की स्टार्टिंग मटेरियल, ये मैं आप लोग को ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ अपने सुबह current affair छः बजे वाले में। और ड्रग इंटरमीडिएट्स, ठीक है। इसका तीसरी कैटेगरी क्या है, वही anti cancer, anti retroviral, anti effective cardiovascular जो है हृदय संबंधी दवाएं। अब इसके बाद देखिए ये स्कीम है क्या, ये बूस्ट करेगा डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग। मैन्युफैक्चरिंग में जितना ज़्यादा बूस्ट होगा उतनी ज़्यादा जो है नौकरियां निकलेंगी, जो लोग जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार मिलेगा। इम्पोर्ट को कम करना है, डोमेस्टिक जो आपके इकाई है उनको जो है बढ़ावा देना है, इम्पोर्ट को कम करना है। और ये मार्च 2020 पिछले साल लाई गई थी। इसमें कंपनियों को इंसेंटिव दिया जाएगा जैसे जैसे वो प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे डोमेस्टिक यूनिट्स में और सेल बढ़ाएंगे, ठीक। सिंपल ये है, भारत में आओ, निवेश करो, फैक्ट्रियों में को सेटअप करो, मैन्युफैक्चर को बढ़ाओ, निर्माण करो, एक्सपोर्ट करो और इंसेंटिव पाओ, ठीक। सिंपल सी चीज़ है। और ये इसमें कई सारे फार्मास्यूटिकल, मेडिकल डिवाइसेस, मैन्युफैक्चरिंग सारी चीज़ें होंगी। गवर्नमेंट का एम यही है कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव दिया जाएगा और इसमें 10 से ज़्यादा सेक्टर्स, फूड प्रोसेसिंग, टेक्सटाइल, कई सारे सेक्टर्स हैं। आप लोग एक काम कर सकते हो, नहीं तो मुझे बताना, PLI scheme PIB करके सर्च करना, आपको एक बढ़िया आर्टिकल मिलेगा, उसको पढ़ लेना, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही है। और आ गए हम लोग अपने फेवरेट सेक्शन की। हम लोग क्या पढ़े वो तो ठीक है, लेकिन पढ़ के क्या क्वेश्चन सॉल्व करना है, कैसे करना है वो समझते हैं। यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, दोनों क्वेश्चन आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान से करिएगा। मन्नाथु पद्मनाभन जो है, इस इनसे संबंधित कौन कौन से कथन जो है वो सही है। ये दक्षिण पश्चिमी राज्य आंध्र प्रदेश के एक भारतीय समाज सुधारक और स्वतंत्रता सेनानी थे। क्या स्टेटमेंट सही है कि गलत, आप लोग मार्क करिए, ठीक। उसके बाद अगला ये है कि इन्होंने पार्ट लिया था एंटी अनटचेबिलिटी, ठीक है, एजिटेशंस में, ठीक, अस्पृश्यता विरोधी जो आंदोलन था उसमें लिया था, ठीक। जैसे छुआछूत वाली चीज़ थी तो उसके खिलाफ इन्होंने काम किया। और इन्होंने ये भी बताया था कि टेम्पल्स को खोलो सभी कास्ट के लिए भाई। तो ओ सॉरी सॉरी सॉरी, आंसर दिख गया क्या? ये बैक मत करना, चलो रुको अभी क्वेश्चन लगाओ। अब देखो ये क्वेश्चन, ये वाला सही है कि गलत है आप लोग को बताना है। तीसरा अब पूछा गया क्या, सत्य पूछा गया है। He is also known for his founding of the Nair Service Society, important, very important. तो इसमें देखिए यहाँ पर जो है आपका पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि ये आंध्र प्रदेश से नहीं थे, केरला से थे, ये आपको पता है। तो पहला गलत हो गया, तो ए और सी भी गलत हो गया, डी भी गलत हो गया, टू एंड थ्री बचा, ठीक। इनके बारे में जान लेते हैं। पर्सनालिटी से क्वेश्चन पूछ रहा है, चाहे यूपीएससी हो चाहे आयोग दूसरे हों, ठीक। देखिए इसमें क्या है, मन्नथु पद्मनाभन जो है ये Indian social reformer, freedom freedom fighter Kerala से थे। इनको प्रधानमंत्री ट्रिब्यूट देने जा रहे हैं, अभी इलेक्शन पास में आ रहा है केरला में, ठीक। तो ये एक पुण्यतिथि इनकी जो थी डेथ एनिवर्सरी, उस पर देने जाएंगे गए थे। और इसमें क्या है, वाइकोम जो सत्याग्रह था, आप लोगों ने नाम सुना होगा वाइकोम जो है मूवमेंट, और गुरुवर गुरुवयूर टेम्पल एंट्री मूवमेंट, इन सब में भी इन्होंने पार्ट लिया था। इन्होंने नायर सर्विस society का जो है फाउंड किया था और जो है अनटचेबिलिटी टेम्पल एंट्री इन सब के लिए काम किया था। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो उससे दिया, उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। श्री कृष्ण देव राया, आप समझो ये भी history सही है, लेकिन इसमें नई एक फाउंडिंग हुई है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। श्री कृष्णदेव राय से जो कि विजयनगर एम्पायर के थे, अच्छा क्यों बता रहा हूँ मैं, क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, सॉरी। तो उससे रिलेटेड जो है कौन से, इनसे रिलेटेड कौन से कथन जो है वो गलत हैं, ये पूछा गया है, ठीक। तो पहला स्टेटमेंट ये है कि हाल ही में कर्नाटका के तुमकुरु जिले में के होहान, होहान हल्ली के में विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय की मृत्यु संबंधित तिथि का प्रथम साक्ष्य खोजा गया है। कब जो है इनका देवासान दिवंगत कब हुए थे, किस डेट को, उसका जो है प्रथम साक्ष्य मिला है। क्या स्टेटमेंट सही है आप लोग बताना है। पहला स्टेटमेंट सही है कि गलत, लिखिए, गलत पूछा गया, ध्यान रखना। ही वॉज एन एम्परर, ये एम्परर थे विजयनगर एम्पायर के, जिन्होंने जो है राज्य किया था आपका 1509 से लेकर 29 तक, यानी 20 साल, और ये संगम डायनेस्टी से रिलेटेड थे। तो आप समझना, ये बाकी सब तो चीज़ें इसमें सही हैं, लेकिन संगम डायनेस्टी वाली की बात गलत हो गई, वो गलत है क्योंकि, और गलत ही पूछा गया इसलिए ओनली डी आंसर हो जाएगा, ओनली थ्री। ये टुलुवु, तुलुवा डायनेस्टी जो थे उसके थे। पोर्तुगीज के जो ट्रैवलर थे आपका डोमिंगो पेस और फर्नाजो, फर्नाओ न्यूनिस, ये इनके टाइम पे जब ये राजा थे तब इन लोगों ने यहाँ पे ट्रैवल किया था। और कृष्णदेव राय को जो है कई सारे नाम भी दिए गए हैं, कभी कभी नाम बोल लेता है मुरु रायर गंड, और इसके बाद जो है आंध्र भोज, भोज और कन्नड़ राज राम जो है आपका रमन्ना। अच्छा देखो आंध्र भोज नाम दिया गया है और ये कर्नाटका में जो है इनकी सब तिथि और सब दी जा रही है, तो आप कंफ्यूज मत होना, ठीक है। आंध्र भोज भी इनको बोला जाता है। इनकी डेट जो है वो निकल गई है 17 अक्टूबर पंद्रह सौ उनतीस संडे को जो है इनकी डेथ हुई थी, और लूनर एक्लिप्स भी था उस दिन, ठीक, चंद्र ग्रहण भी था, और ये one of the greatest emperor थे इंडिया में, साउथ में। और इनके जो इंस्क्रिप्शन जहाँ पे पाया गया है शिलालेख, वो कन्नड़ भाषा में था, ठीक। तो इसी तरीके से एक और बेहतरीन सेशन हमारा खत्म होता है। अगर आप लोगों को पसंद आता है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए, और जितना ज़्यादा आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा प्रोत्साहन मुझे मिलता है और बेहतर से बेहतर कंटेंट और आपको समझाने का, कॉन्सेप्ट समझाने का। और जो लोग आंसर्स करते हैं, कमेंट करते हैं, वो लोग अपना सिलेक्शन जरूर सुनिश्चित करते हैं, क्योंकि आपके दिमाग की एक्सरसाइज हो रही है। और अगर आप लोग हमारे साथ जो है पेड ग्रुप में जुड़ना, जुड़ना है, कंप्लीट पेड ग्रुप है, ठीक। और इसमें क्या है आपका नए हमारे पेड ग्रुप जो है upsc का जो है 12 मार्च और epfo का, upsc का 12 मार्च और epfo का जो है 9 मार्च से आपका जो है नया पेड ग्रुप चालू हो रहे हैं, बिल्कुल ताज़ा ताज़ा गरम गरम। तो तुरंत आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं, वन स्टॉप डेस्टिनेशन है। दो ही नंबर हमारे हैं, eight five six four double eight zero five three zero और nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। तब तक कल तक के लिए आप लोग से मैं अलविदा लेता हूँ, आप लोग से कल फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत और ऑल दी वेरी बेस्ट है।